हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल। मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। रक्षाबंधन या राखी बांधना भाई बहन के बीच के प्यार को दर्शाता है। यह त्यौहार इस प्रतिवर्ष श्रवण मास सावन माह की पूर्णिमा तिथि और पूर्णिमा दसवीं पर पड़ता है। इस दिन बहनें पूजा अर्चना करके भाइयों की कलाइयों पर राखी बांधती हैं और उनके स्वास्थ्य व जीवन में सफल होने की कामना करती हैं। वहीं भाई अपनी बहनों की रक्षा करने के लिए उन्हें कई तरह के उपहार देते हैं और कलाई पर राखी बंधवाने के साथ-साथ बहनों को पूरे जीवन उनकी रक्षा करने का वचन देते हैं और हमेशा उनकी मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। वहीं बहनें राखी बांधते हुए यह संकल्प लेती हैं कि वह हमेशा अपने भाई की लंबी उम्र की कामना करेंगी और हमेशा उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगी। दोस्तों, यह त्यौहार यह तो हमें दर्शाता ही है कि हिंदुओं में यह महत्वपूर्ण त्यौहार है और इसमें हर एक बहन अपने भाई की राखी बांधने के लिए पहले से तैयारियां शुरू कर देती हैं और यह प्लान बनाती हैं कि वह उनका भाई जहां भी होगा वह हर संभव कोशिश करेंगी अपने भाई की कलाई पर राखी बांधने के लिए। पर कुछ कारणों अगर कुछ बहनें नहीं पहुंच पाती हैं तो आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है, बहनें वीडियो कॉल पे या फिर अपने लैपटॉप या मोबाइल पर भाई के सामने देख करके उसको राखी बांधती हैं, तिलक लगाती हैं और उसकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। पर अधिकतर देखा यह जाता है कि बहनें कोशिश यह करती हैं कि उस दिन वह अपने भाई के घर पर अवश्य पहुँचे और जा करके उनको उनकी कलाई पर राखी बांधे बांधे। हमारे जो सैनिक हैं जो कि सीमाओं पर हमारे देश की रक्षा कर रही हैं, हमारी बहुत सी बहनें उन भाइयों के लिए राखी बनाती हैं और बना करके रक्षाबंधन से पहले उन भाइयों के लिए तिलक और राखी अवश्य भेजती हैं ताकि उनकी कलाई पर राखी बंध सके और वह सीमा पर रह करके हमारे देश की रक्षा कर सकें, ताकि हमारी बहनें हमेशा खुश रहें और उनकी रक्षा, हमारी बहनों, हमारे परिवार, हमारे देश की रक्षा हो सके। दोस्तों, यह रही एक छोटी सी कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।